नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में Lt commission 2021 की जो परीक्षा होने जा रही है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को, और ये प्रश्न लास्ट टाइम जो हमारा PYQ थे उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इसमें जो लास्ट टाइम 2020 में जो परीक्षा हुई थी Lt commission की, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये कहा था कि इसका जो प्रीवियस ईयर पेपर है वो भी आपके साथ साझा किया जाए, तो इसी के चलते हमने आज ये प्रयास किया है कि लास्ट टाइम जिस तरीके से प्रश्न पूछा गया था उसको एक बार हम नज़र दौड़ाएंगे कि किस तरीके का प्रश्न पूछा गया है। हालांकि इससे पहले हमने इसमें 50 जो क्वेश्चन थे वो डिस्कस कर लिए हैं और बीच में किसी कारणवश हम ये नहीं ले पा ले आए थे, और आ, मैंने पहले भी आपको कहा था कि मैं ये वाली सीरीज़ कंटिन्यू करूंगा। तो आज हम इसके जो आगे के 50 क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की और देखते हैं आज के जो 50 क्वेश्चंस हैं वो किस तरीके के थे। तो इससे पहले हमने देखे थे जो बहुत क्वेश्चन जो थे सारे के सारे लगभग आपके उसमें हिंदी लिटरेचर से रिलेटेड थे, और आज का जो ये हमारा पार्ट रहेगा इसमें मेनली आपका जो एक तो HP GK है, दूसरा आपका जो टीचिंग वाला पोर्शन है, इसके जो प्रश्न रखे गए थे। मेरे पास ये I think B या सी सीरीज़ का पेपर है, आपके पास किसी भी तरह का या किसी भी सीरीज़ का पेपर होगा तो आप उससे मिलान कर सकते हैं। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है वो दे दिया जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप बाय करना चाहते हैं Lt commission के हमारे जो प्रीवियस लेक्चर हमने डिलीवर किए हैं फोर मंथ के हंड्रेड से वन ट्वेंटी के आसपास तक के लेक्चर, तो आप उनको भी बाय कर सकते हैं बहुत ही कम प्राइस में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की, और सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया था वो किस तरीके का प्रश्न था। तो यहाँ पर पूछा गया है, शिक्षक के व्यक्तित्व की निम्न में से कौन सी विशेषता है जो उसे सफल शिक्षक बनाती है। तो देखिए, इस तरीके के प्रश्नों को करने से पहले आपको बिल्कुल फ्रेश माइंड के साथ जाना है। जब भी आप इस तरीके के जो प्रश्न करते हैं, खासकर जो मनोविज्ञान से रिलेटेड हो, साइकोलॉजी से रिलेटेड हो, उनको करने के लिए आपको बिल्कुल एक तरीके से पूरा उसमें आपके मन में किसी तरीके का संशय और शक जो है वो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर सीधी सी बात पूछी गई है कि एक जो व्यक्तित्व है, शिक्षक का व्यक्तित्व, उसमें कौन सी विशेषता जो है जो उसको सफल शिक्षक बनाती है। तो यहाँ पर ऐसा लगता है हमें कि सारे के सारे जो आंसर हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन हमने एक ही और सटीक आंसर की ओर जाना है। तो यहाँ पर सबसे जो सही आंसर इसका होना चाहिए था वो विकल्प नंबर ए ठीक होना चाहिए था, संवेदनशीलता की। एक अध्यापक का सबसे पहला जो काम है वो है उसका संवेदनशील होना। उसके बाद बाकी जो चीज़ें हैं वो तो ज़रूरी हैं ही हैं, है ना, लेकिन यहाँ पर जो बनावटी व्यवहार है वो नहीं होगा बिल्कुल भी। सत्यता, दृढ़ चरित्र, ये उसके ज़्यादा चीज़ें हैं। तो बनावटी व्यवहार तो इसमें नहीं आना था, बिल्कुल सही बात ये थी। बल्कि यहाँ पर जो ए विकल्प है वो एग्जैक्ट सही था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, बच्चों में कुसुमंजन और कुंठा उत्पन्न कब होती है? तो देखिए इसका जो सही आंसर होना चाहिए था कि उन्हें जब उनकी आवश्यकताओं पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जाता तो ऐसे में बच्चा क्या हो जाता है, वो कुंठित हो जाता है, निराश और हताश हो जाता है। तो विकल्प नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए। हालांकि दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें ऊपर नीचे हो सकते हैं, ये हमारे कुछ एक निजी प्रयास भी हैं और हालांकि इससे पहले हमने डिस्कस किया भी था और मैंने बहुत कोशिश की है कि आपको बिल्कुल सटीक जो आंसर इसके बताने की कोशिश की जाए। तो बिल्कुल सही आंसर इसका होना चाहिए थे कि उनकी आवश्यकताओं पर हम जब ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं तो बच्चा क्या है, कुंठा से भर जाता है। तो ये चीज़ थी, इसका सही आंसर होना था विकल्प नंबर दो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एक शिक्षक के रूप में आप निम्न में से किसको सबसे उत्तम मानते हैं? एक शिक्षक के रूप में सबसे उत्तम किस चीज़ को माना जा सकता है? आंतरिक प्रेरणा और बाहरी प्रेरणा। तो अगर ये दोनों की बात की जाए तो यहाँ पर जो विकल्प नंबर सी है आपका वो बिल्कुल सही होना चाहिए, क्योंकि एक शिक्षक के रूप में निम्न में से जो भी दोनों चीज़ें हैं, देखिए आंतरिक प्रेरणा और बाहरी प्रेरणा, ये दोनों ही ज़रूरी हैं किसी भी व्यक्ति के लिए और किसी भी स्टूडेंट के लिए। तो दोनों चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है, आंतरिक और बाह्य प्रेरणा। नेक्स्ट क्वेश्चन बस है, देखिए कक्षा शिक्षण को रोचक रोचक बनाने के लिए इनमें से कौन सा सबसे अधिक प्रभावी कारक है? तो कक्षा शिक्षण जो सबसे प्रभावी माना जाता है, देखिए वो माना जाता है आपकी शिक्षण विधि थे विधि से, कि टीचिंग का जो मेथड है, आपकी जो स्टाइल है वो किस तरीके का है, तो ये चीज़ आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जो आपके शिक्षण को ज़्यादा रोचक बनाता है। अगर आपकी प्रेजेंटेशन सही होगी, अगर आपको बताने का तरीका सही होगा, तो डेफिनेटली आपका जो वो माना जाएगा, जो शिक्षण है वो रोचक माना जाएगा और प्रभावी माना जाएगा। तो विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए शिक्षा एक त्रिकोणा त्रिकोणाकार प्रक्रिया है, इसके तीन कोण कौन कौन से हैं? तो शिक्षक शिक्षा क्या है, एक त्रिकोणाकार प्रक्रिया है। तो पहला प्रश्न आपके लिए ऐसा भी बन सकता है, कई बार हो सकता है पूछा जाए कि शिक्षा किस प्रकार की प्रक्रिया है, तो त्रिकोणाकार प्रक्रिया है, इस चीज़ को भी आप ध्यान रख लीजिए। यहाँ पर देखिए विद्यार्थी, शिक्षक और जो सामाजिक वातावरण है, तो ये तीन चीज़ें हैं जो इसके त्रिकोण में शामिल हैं, तो इनको आप थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए, शिक्षार्थी, शिक्षक और सामाजिक वातावरण। नेक्स्ट आता है देखिए अधिगम का अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रवर्तक कौन हैं? तो फिफ्टी सिक्स्थ जो क्वेश्चन है देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, गेल्टॉस्ट सिद्धांति। विकल्प नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा कि अधिगम का अंतर्दृष्टि सिद्धांत, the insight theory of learning. तो ये होगा आपका गेल्टॉस्ट सिद्धांत, जिसमें आपके मैक्स वर्दिमर, कोहलर, कोफका इत्यादि इत्यादि नाम आते हैं। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पर जीन पियाजे की, देखिए तो जीन पियाजे ये स्विट्जरलैंड के थे। संज्ञानात्मक विकासात जो इनका संज्ञानात्मक विकासात्मक जो और मनोविज्ञान का प्रतिपादक इनको माना जाता है। तो इस तरीके से भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, तो इसके लिए भी आप तैयार रहिए, मतलब इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट आता है देखिए यहाँ पर जो वायोगोत्स्की है, तो इन्होंने ये रशिया के रहे, इन्होंने क्या किया, सामाजिक और सांस्कृतिक जो सिद्धांत था उसको दिया। साथ ही साथ जो पावलोव है उन्होंने अनुबंधन सिद्धांत दिया हुआ है, उसका प्रवर्तन किया हुआ है। तो इस चीज़ को भी आप साथ में याद रख लीजिए, अनुबंधन सिद्धांत पावलोव और रशिया से जो आपके वाइगोत्स्की रहे, इन्होंने सामाजिक और सांस्कृतिक सिद्धांत दिया है। ठीक है, नेक्स्ट आता है देखिए इसमें, बच्चे विश्व की अपनी समझ का सक्रिय निर्माण करते हैं। बच्चे विश्व की अपनी समझ का सक्रिय निर्माण करते हैं, तो यह कथन किसको समर्पित है? तो यह है जीन पियाजे। बिल्कुल सही आंसर होगा जीन पियाजे। और इस तरीके से जो इन्होंने महत्वपूर्ण चीज़ें कही हैं, देखिए चाहे वो पावलोव की हो, कोहलबर्ग की हो, स्किनर की हो, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है। इनसे रिलेटेड प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है ये भी। तो यहाँ पर सही आंसर होगा जीन पियाजे, इसको भी आप ठीक कर लीजिए। एक 25 वर्ष के लड़के की बौद्धिक लब्धि आईक्यू क्या होगा जिसकी मानसिक आयु 16 है? तो देखिए ये बहुत ही सिंपल था इसको करना। इस तरीके के जो प्रश्न है कि एक बच्चे की जो आपकी एक 25 वर्ष के लड़के की बौद्धिक लब्धि आईक्यू क्या होगी जिसकी मानसिक आयु 16 है। तो इसको निकालने का सिंपल सा तरीका क्या है, देखिए आईक्यू किस तरीके से निकलता है। IQ is equal to mental age into hundred upon आपका जो प्रेजेंट एज है वो हो जाएगी। तो इसकी जो मेंटल एज कितनी बताई गई है देखिए वो है यहाँ पर 16। ठीक है, आगे यहाँ पर लिखा है देखिए साइड में थोड़ा सा, और इसकी जो दूसरी जो प्रेजेंट एज थी 25 एंड गुणा उसको कर देना था आपने 100 से, तो पच्चीस कम पच्चीस, पच्चीस चौके हुए 100। यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए इसमें थोड़ा सा किया हुआ है इसको भी, तो बिल्कुल सही किया है इन्होंने जिसने भी किया है ये। और इस तरीके से 16 गुना 4 कितना हो जाना था, 16 into four is equal to sixty four, तो चौंसठ यहाँ पर सही आंसर होना था इसका। बहुत ही सिंपल है, इसमें आपने सिंपल याद रखना है कि मेंटल एज इंटू हंड्रेड अपॉन आपकी जो प्रेजेंट एज आती आ, आ जाती है वही आपकी कैसे आ जाएगी, बुद्धिलब्धि हो जाएगी इसकी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्मरण और अधिगम के बीच क्या सहसंबंध है? स्मरण और अधिगम मतलब आपका correlation between retention and learning, तो इसमें होता है आपका निम्न और धनात्मक। तो इस चीज़ को भी आप याद रखिए, विकल्प नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, लो एंड पॉजिटिव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, इनमें से कौन सा व्यक्तित्व सिद्धांत नहीं है? तो इनमें से जो व्यक्तित्व सिद्धांत नहीं था देखिए वो था आपका सिस्टम सिद्धांत। तो आपको इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं कि सिस्टम हम एक तरीके से व्यवस्था को बोलते हैं, तो यहाँ पर ये व्यक्तित्व से नहीं है, ये एक पूरे समुदाय से है। तो आप इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं अपने सुविधा के अनुसार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्सटी फर्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए इकसठवां, यहाँ पर कहते हैं कि जो आपका निर्देशात्मक सिद्धांत का उद्देश्य क्या है।
इंस्ट्रक्शनल थ्योरी, तो ये होती है आपकी आदेशात्मक। विकल्प नंबर सी इसका क्या होना चाहिए, राइट आंसर होना चाहिए। अगर आपको लगता है दोस्तों कि मैं कुछ इसका आंसर गलत बता रहा हूं या आपके अनुसार कुछ इसका अलग आंसर होगा तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए किस आयोग ने सुझाव दिया था कि प्रशिक्षण कार्यक्रम को प्रशिक्षु को केवल सक्षम कक्षा शिक्षक ही नहीं वरन एक अच्छा प्रशासक बनाना चाहिए। तो इसका जो सही आंसर था वो था आपका विकल्प नंबर ए, सैडलर आयोग। तो सैडलर आयोग ने माना था ये वाला जो विचार दिया है। इसके अलावा यहाँ पर अगर मुदालियर आयोग की बात करें जो 52 53 में आया था कि तीन साल की जो सेकेंडरी एजुकेशन एंड चार साल का हायर एजुकेशन वाला सिद्धांत जो इन्होंने दिया था। साथ ही साथ हंटर आयोग 1882, इसको भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए, हो सकता है इनसे भी आपको पूछा जाए। एंड शिक्षा आयोग जो वोकेशनल आपको ट्रेनिंग ऑफ इंस्टीट्यूशनल कुछ इस तरीके का इसमें प्रावधान रहा है, तो इन चीज़ों को भी आप एक बार ज़रूर देखी जाए कि किस आयोग में कौन सी चीज़ है। कई बार इस तरीके से भी प्रश्न आपको पूछा जाता है, ठीक है, तो इसको भी आप याद रखिए, है ना। वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन खोलने का जो सुझाव है वो कहाँ पर है, शिक्षा आयोग में, है ना। तो हो सकता है आपको ये चीज़ भी पूछी जाए, तो इसको भी आप थोड़ा सा याद रख के जाइए। और अगला जो प्रश्न है देखिए एनसीईआरटी, और इस तरीके का प्रश्न आप देखते हैं हर बार परीक्षा में पूछा ही पूछा जाता है, चाहे आप एनसीईआरटी हो चाहे एनसीटीई हो, इनसे रिलेटेड या इनकी फुल फॉर्म या फिर इनका जो स्थापना वर्ष है ये कई बार आपको पूछा जाता है। तो यहाँ पर भी एनसीईआरटी को पूछा गया है, तो एनसीईआरटी सबसे पहले आपको हो सकता है इस तरीके से ही पूछा जाए कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, National Council of Educational Research and Training, तो आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। एनसीटीई के बारे में भी पूछा जा सकता है, तो उस चीज़ को भी आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाइए। तो NCERT was established in which year, तो ये था आपका, देखिए इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये बना था आपका 1961 में, तो 1961, तो यहाँ पर none of the none of the above, मतलब इनमें से कोई नहीं, ये इसका सही आंसर था 1961। अगला जो प्रश्न है देखिए ये हमारे अब हिमाचल प्रदेश से मैक्सिमम क्वेश्चन रखे गए हैं, यहाँ से बाद वाले जो हैं, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश में कुल जनसंख्या में महिला जनसंख्या का प्रतिशत कितना है। तो यहाँ पर जो सही आंसर था इसका देखिए 49.27% था। इसको भी आप थोड़ा सा याद रख लेना। HP GK से बिल्कुल कॉमन सी चीज़ें आपको पूछी जाती हैं, कुछ ही क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बीच में थोड़े से टफ वो रख देते हैं, हालांकि वो सबके लिए ही टफ हैं, ऐसा नहीं है कि आपके लिए ही वो टफ होंगे। तो ये चीज़ आप एक बार ज़रूर ध्यान देखिए कि HP GK में भी आप अपना पूरा का पूरा फोकस रखें, क्योंकि यहाँ से भी आपको बहुत सारे प्रश्न मिलते हैं HP LT commission में, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चंद्रनाहन झील स्थित है, तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है क्योंकि ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इसलिए इसको बार बार पूछते रहते हैं। यहाँ पर अगर चंद्रताल होता तब आपका लाहौल स्पीति होगा, ठीक है। यहाँ पर चंद्रनाहन पूछा गया है तो ये आपका जिला शिमला में हो जाएगा। तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिए, हो सकता है ये प्रश्न पूछा जाए, तो वैसे पूछा तो नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी इस तरीके के प्रश्न आपको यहाँ से आइडिया मिल जाएगा कि कैसे प्रश्न जो है यहाँ पर पूछे जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट आता है देखिए अगला प्रश्न है, घग्गर हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो दोस्तों इस प्रश्न में बहुत सारा कंफ्यूजन है, डाउट है। कुछ लोग इसका आंसर सतलुज बता रहे हैं तो कुछ यमुना होगा। हालांकि अगर देखा जाए कि आपकी जो घग्गर है वो आपके सिरमौर जिला से निकलती है, इसके साथ ही साथ वो हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, इन चार आपके राज्यों को छूती हुई सीधे पाकिस्तान में मिलती है। तो ये आपके ऊपर मैं छोड़ता हूं दोस्तों कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। हालांकि कई जगह इसमें मिलता है कि पंजाब में जो शतराना के पास घग्गर नदी मिलती है, साथ ही साथ आपका सरदूलगढ़ के पास जो सतलुज की छोटी सी धार घग्गर में मिला करती थी, लेकिन अब ये सूख चुकी है, इस तरीके का कहीं पर वर्णन मिलता है। हालांकि ये कोई ज़्यादा मैं इसको प्रमाणिक नहीं मान रहा हूँ, क्योंकि कहीं भी इसका जो है एग्जैक्ट ये नहीं बताया जा रहा है कि हिमाचल प्रदेश की सहायक नदी कौन सी है। और आप देखते हैं कि इसका आंसर जो आयोग के द्वारा भी आपको नहीं दिया गया था, क्योंकि इस क्वेश्चन को कट कर दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में दून घाटी स्थित है? तो देखिए दून घाटी जो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है, ये थी आपकी जिला सोलन। विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर होना चाहिए था। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर, Piplu fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh? तो यहाँ पर पिपलू मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है, यह प्रश्न रखा गया है। तो ये आपका ऊना जिला में मनाया जाता है जून और मई में, मई और जून महीने में। हो सकता है कई बार इस तरीके से भी ये प्रश्न पूछे जाते हैं कि आपका जो जो भी मेला है या पिपलू मेला है ये किस महीने में लगता है। तो इस चीज़ को आपने थोड़ा थोड़ा याद रख के जाना है, क्योंकि कई बार ये चीज़ें पूछी जाती है। हम मंडी का शिवरात्रि, कुल्लू का दशहरा, तो इस तरीके से आपको थोड़ा बहुत चीज़ें हो सकता है पूछी जाए। तो मेलों के बारे में भी और हिमाचल की जो लोक संस्कृति है उसके बारे में भी आप ज़रूर पढ़ के जाइए, वहाँ से रिलेटेड भी आपको बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। हिमाचल प्रदेश के विक्टोरिया क्रॉस के प्रथम विजेता कौन थे? तो ये प्रश्न भी बहुत बार रिपीट होता रहता है। यहाँ पर स्वर्गीय जमादार लाला राम जो थे ये थे प्रथम विजेता विक्टोरिया क्रॉस के। हो सकता है इस चीज़ को भी पूछा जाए, तो इसको भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए। गुलेर राजसी राज्य की राजधानी किस स्थान पर थी? तो ये थी आपकी हरिपुर। विकल्प नंबर ए इसका क्या होना था, एग्जैक्ट आंसर हो जाना था। अगला जो क्वेश्चन है देखिए, रवीनगढ़ किला किसने स्थापित किया था? तो रवीनगढ़ किला जो किया था ये वीर प्रकाश जी ने स्थापित किया था। वीर प्रकाश का जो समय माना जाता है देखिए 1388 से लेकर के 1398 के बीच का इनका समय माना जाता है। और इन्होंने जो राजधानी बनाई थी अपनी हाटकोटी को बनाया था, जो पब्बर नदी के किनारे एक जो स्थित है। ठीक है, तो इस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है। कर्म प्रकाश ने जो है आपका नाहन शहर की स्थापना की है, तो ये चीज़ भी आप थोड़ा सा इसके बारे में याद रखिए। चलिए नेक्स्ट आता है देखिए, सबरौन के युद्ध 1846 में सिख पराजित हुए थे, तो ये हुए थे ब्रिटिशों के द्वारा। तो सबरौन का जो युद्ध हुआ था आपका ब्रिटिश और सिखों के बीच में हुआ था। विकल्प नंबर बी इसका एग्जैक्ट सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा में विनाशकारी भूकंप, तो ये सब हर बार ये प्रश्न भी बनता ही बनता है, कॉमन सा प्रश्न है, 4 अप्रैल 1905। तो इसको भी आपने थोड़ा सा याद रख लेना है। कई बार हो सकता है ये चीज़ें भी पूछी जाएं तो एक बार आप इनको भी ज़रूर पढ़ के जाइए, जो भी आपका भूकंप त्रासदियाँ वगैरह रही हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। हिमाचल प्रदेश में लोकायुक्त कार्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये 1983 में हुई थी। विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए। हिमाचल प्रदेश में साई कोठी जल विद्युत परियोजना की कार्यकारिणी एजेंसी कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर है, देखिए ये भी थोड़ा सा विवादास्पद है, लेकिन इसका जो डी आंसर है वो बिल्कुल सही माना जाता है। ठीक है, विकल्प नंबर डी आपने इसका सही करना है। अगला प्रश्न है, देखिए हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर बहारा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है? तो जो बहारा विश्वविद्यालय, यहाँ पर बहड़ा लिखा है, इसको आपने अंग्रेजी में देखना है, यहाँ पर बहारा यूनिवर्सिटी, तो बहारा यूनिवर्सिटी आपकी वाकना घाट में है। ठीक है, तो विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए, history of Mandi state book किसने लिखी है? तो इसके जो राइटर हैं देखिए ये हैं आपके Manmohan Singh ji, history of Mandi state. तो हो सकता है ये चीज़ आपको पूछी जाए, एक बुक आपको अक्सर पूछी जाती है, कई बार आपने देखा होगा हिमाचल से जो भी लोग रहे हैं उन्होंने कुछ ना कुछ चीज़ें, जो जो प्रमुख प्रसिद्ध राइटर रहे हैं उनके बारे में आप जरूर पढ़ के जाइए, यहाँ से भी आपको प्रश्न बनता है। लोसर शोना चुकसेन हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो ये आपके किन्नौर जिला का नृत्य। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, Indian report on digital education 2020 का हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने प्रारंभ किया है? तो ये आपका देखिए यहाँ पर जो भी विकल्प दिए हैं इनमें से कोई नहीं होना था, ये किया था आपका एमएचआरडी ने, और एमएचआरडी ने यह रिपोर्ट जो आपका देखिए डिजिटल जो एजुकेशनल डिवीज़न द्वारा राज्यों और जो आपके केंद्र शासित केंद्र शासित जो प्रदेश हैं, है ना, उनकी शिक्षा विभागों, उनके जो शिक्षा विभाग है उनके परामर्श से ये तैयार की गई है। ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है कि एमएचआरडी ने इसको क्या किया है, आपको Indian report on digital education 2020 का इन्होंने प्रारंभ किया है। ठीक है, कोविड के दौरान जो एक अंतराल था, है ना, जो आपका स्टूडेंट्स एंड उसके बीच में, उसको कम करने के लिए ये चीज़ इन्होंने चलाई थी एमएचआरडी ने। तो इस चीज़ को हो सकता है आपको पूछा जाए, तो ये भी आपने ध्यान रखना है कि तैयार की गई है किसमें, जो बच्चों को घर पर सुलभ और जो समावेशी शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए, है ना। तो हो सकता है ये चीज़ भी आपको पूछा जाए कि कोविड के दौरान बच्चों को घर पर सुलभ व समावेशी शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए कौन सा चीज ये रिपोर्ट है। देखिए आपकी Indian report on digital education 2020, इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख के जाइए। और साथ ही साथ आप इस तरीके के जो प्रश्न बनते हैं, देखिए हो सकता है कोविड से रिलेटेड और भी चीज़ें पूछी जाएँ आपको, तो आप उनको भी ज़रूर पढ़ के जाइए, क्योंकि थोड़े बहुत प्रश्न आपको इस तरीके से भी दिखते हैं जो आपको लेटेस्ट या फिर आपको जो करंट से पूछे जाते हैं। तो लगभग 6 मंथ या 8-10 मंथ के पहले की जो चीज़ें हो गई हैं उनको आप एक बार ज़रूर देख के जाइए। 2020 से बाद की अभी तक की जितनी भी चीज़ें हुई हैं, घटनाएं प्रमुख घटी हैं, उनको भी कई बार पूछा जाता है। तो यहाँ पर रखा गया है अगला प्रश्न देखिए, पर्यावरण मंत्रालय की वर्तमान रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में सबसे अधिक टाइगर की जनसंख्या है? तो सबसे अधिक जो टाइगर की जनसंख्या है देखिए ये है आपका मध्य प्रदेश, यहाँ पर आपकी कितनी है, 526 हालांकि टोटल अगर बात की जाए भारतवर्ष में तो 70 परसेंट जो टाइगर हैं वो भारत में ही आ, मिलते हैं और बाकी देशों की अपेक्षा सबसे ज़्यादा हमारे पास हैं। अगर महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पर 312 है, जबकि आपका जो यूके इसमें दूसरे स्थान पर आता है देखिए, जहाँ पर 442 बाघों की संख्या बताई गई थी लास्ट रिपोर्ट के अनुसार। ठीक है, तो इस चीज़ को भी आपको थोड़ा सा पूछा जा सकता है। केरला में आपके 190 के आसपास बाघों की संख्या मानी जाती है, जबकि कुल यहाँ पर जो बाघों की संख्या है देखिए वो दो हज़ार नौ सौ सड़सठ के आसपास है। ठीक है, इस चीज़ को भी आपको हो सकता है पूछा जाए तो ये भी आप ज़रूर याद रखिए। फरवरी जून 2020 अवधि के लिए नीति आयोग की महत्वाकांक्षी जिलों की सूची में किस जिले ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसका जो सही आंसर था देखिए बीजापुर, सही आंसर हो जाना था इसका बीजापुर। तो अगर हम बहराइच की बात करें तो बहराइच इसमें थर्ड था, ये वाला, बाकी इसमें सूची में नहीं थे। चलिए पहली और दूसरी में, ठीक है। नेक्स्ट आता है देखिए, अभी हाल ही में किस देश के तीन हज तीन सौ वर्ष पुराने ऐतिहासिक मंदिर को भारतीय सहायता से पुनर्निर्मित किया गया है? तो देखिए हाल ही में किस देश के 300 वर्ष पुराने जो ऐतिहासिक मंदिर को भारतीय सहायता से पुनर्निर्मित किया गया था, तो ये था आपका बांग्लादेश के एक नाटोर में स्थित है आपका श्री श्री जयकाली मंदिर, श्री श्री जयकाली मंदिर, जिसको 2016 में जो ज्ञापन पर जिस पर भारत सरकार और बांग्लादेश ने सरकार ने हस्ताक्षर किए थे। तो ये चीज़ भी हो सकता है आपको पूछा जाए 2016 में, और जो अभी इसको रिसेंटली इस, मतलब इससे पहले इसको इसका जो पुनर्निर्माण किया गया था बांग्लादेश और भारत की सहायता से। ठीक है, तो हो सकता है ये चीज़ भी पूछी जाए तो इसको भी आप याद रख लीजिए। अभी हाल ही में कोरोना वायरस फैलाव के कारण किस देश ने सभी वन्यजीव आयात पर बीच में ही रोक लगा दी है? तो इसका जो सही आंसर था देखिए वियतनाम, विकल्प नंबर ए। यहाँ से आगे के जो प्रश्न है दोस्तों इनको आप एक बार खुद से पढ़ लीजिएगा। ये जो प्रश्न रखे गए, हालांकि प्रश्न बहुत सारे बहुत से लंबे लंबे प्रश्न हैं इसमें रखे गए हैं, लेकिन आपको मैं इसका सिंपल आंसर बता देता हूँ और बाकी चीज़ें आपने इसकी खुद से देख लेनी है कि इसमें क्या सही आंसर होना चाहिए। तो पहले एटी फोर्थ का यहाँ पर विकल्प नंबर डी होगा, बाकी आप इसको देख लीजिए क्योंकि इन प्रश्नों को आप अपने अनुसार या टाइम दे के आप इनको खुद से भी ठीक कर सकते थे। तो चलिए इन क्वेश्चनों को मैं यहाँ पर स्किप कर देता हूँ, बाकी आप इनको देख लेंगे। अगला हम यहाँ पर प्रश्न अगर करें तो यहाँ पर एटी नाइन्थ जो क्वेश्चन है देखिए यहाँ पर रखा गया है कि सिंधु घाटी के किस स्थान पर गेंडे के वास्तविक अवशेष पाए गए थे। तो ये है आपका विकल्प नंबर डी, आमरी में, है ना। तो आमरी में गेंडे के जो अवशेष हैं वो पाए गए थे। निम्न में से किस महाजनपद की राजधानी वैशाली थी? तो वैशाली मानी जाती है वज्जी की राजधानी, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होगा। तो एचपी से रिलेटेड भी आपको पाँच से सात के बीच के क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको ये जानना है कि किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, तो इसके ऊपर भी हमने कंप्लीट लेक्चर बनाया है कि HP LT commission में किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, और ये चीज़ भी हमने अपना एक वीडियो उसमें तैयार किया है। चाहे तो आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसको डाल देंगे। और साथ ही साथ इससे पहले के जो थर्टी क्वेश्चंस हैं या फिफ्टी जो क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए हैं उनको लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। शुंग वंश के संस्थापक कौन थे? तो शुंग वंश के जो संस्थापक रहे ये रहे आपके पुष्यमित्र, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए। निम्न में से किसे महमूद गजनवी ने संरक्षण दिया था? तो महमूद गजनवी ने इन सभी को ही संरक्षण दिया था, उतबी को भी, अलबरूनी को भी, फिरदौसी को भी। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होना चाहिए था, एग्जैक्ट सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो अकबर के जो वित्त मंत्री थे देखिए ये थे आपके टोडरमल। ये बहुत ही साधारण से और कॉमन से ही प्रश्न पूछे जाते हैं आपको HP GK से भी। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि HP GK से आपको या तो प्रमुख जो युद्ध वगैरह हैं वो याद रखने हैं, या जो बेसिक बेसिक एचपी है, चाहे वो एचपी नहीं सॉरी हिस्ट्री है, चाहे वो आपका एंशिएंट हो, चाहे वो आपका मॉडर्न हो, चाहे आपका मीडिएवल हिस्ट्री हो, इनसे रिलेटेड आपको जो मेन मेन चीज़ें हैं वही याद रखने हैं। जो मेन मेन शासक हैं उनको आप ज़रूर एक बार पढ़ के ज़रूर जाएँ। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष में हस्ताक्षरित किया गया था? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा था वो होगा आपका विकल्प नंबर बी 1931। सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी 1931। कोयला एक क्या है? तो कोयला है आपकी जो विकल्प नंबर बी है, देखिए ये है अवसादी शैलें। नेक्स्ट आता है सदरली बस्टर स्थानीय हवा कहाँ पर चलती है? तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया में। तो आपका जो इंटर, इंटरनेशनल जो जीके है देखिए थोड़ा सा इसके बारे में भी आपको पढ़ के जाना है। हो सकता है ये चीज़ें भी आपको पूछी जाए और पूछी जाती हैं, हो सकता नहीं बल्कि पूछी जाएंगी। अटलांटिक महासागर के साथ उत्तरी सागर का कौन सा जल डमरू मध्य जोड़ता है? तो ये है आपका देखिए विकल्प नंबर ए डोवर जल डमरू मध्य, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए। नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये थी आपकी सारामती चोटी, विकल्प नंबर डी इसका भी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कौन सी धान्य फसल है? धान्य फसल मतलब आपका इनमें से कौन सी है देखिए वो है आपका नाइन्टी नाइन्थ का होगा विकल्प नंबर ए बाजरा। बाजरा क्या है? धान्य फसल है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग आपातकालीन प्रावधानों से संबंधित है? तो इनमें से जो आपका भाग है देखिए वो है भाग आपका अठारह, विकल्प नंबर डी इसका क्या होना चाहिए था, सही आंसर हो जाना चाहिए था। तो ये थे आज के लगभग फिफ्टी क्वेश्चन दोस्तों। इनमें से अगर किसी भी प्रश्न में कुछ एक अगर मुझसे कुछ गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ से आगे के जितने भी सेवेंटी के आसपास क्वेश्चन बचते हैं उनको हम नेक्स्ट पार्ट में लेके आएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है। अगर आपको प्रयास सही लगता है दोस्तों तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे इसके अगले पार्ट के साथ बहुत जल्द। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।